वा करीब साड़े आठ बजे महिंद्रगर में एक बड़ा हाथसा हुआ जहां पर बच्चों से भड़ी एक बस पलट गई अब इसी मामले में बड़ी खबर सामने आ रही है स्कूल प्रिंसिपल दिप्ती राओ को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है आपको बता दें कि प्रिंसिपल दिप्ती राओ की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है नशे में धुद जो बस ड्राइवर था उसे खेडी गाओ के ग्रामिडों ने रोका था और ड्राइवर के नशे में होने की सूचना जो है ग्रामिडों ने प्रिंसिपल को दी थी प्रिंसिपल ने ग्रामिडों को आश्वासन दिया कि आज ड्राइवर को भेश दिया जाए और कल से ड्राइवर को हम हटा देंगे तो प्रिंसिपल पर उचित कदम ना उठाने को लेकर कारेवाई की गई या हिरासत में लिया गया है प्रिंसिपल को आपको बता दें कि सहलंग गाउं का रहने वाला है आरोपी बस ड्राइवर और उस वक्त वो नशे में धुत था जिसकी वज़ा से ये बड़ा हाथसा हुआ और इस हाथसे में छे मासुमों की जान चली गई तो अब प्रिंसिपल दिप्ती पर बड़ी लापरवाही सामने आई है नशे में धुत ड्राइवर की जानकारी जो थी वो उन्हें मिल गई थी हाथसे से पहले ही अगर यहाँ पर सही कदम उठा दिया होता प्रिंसिपल दि सुमों जो है अब उनकी मौत हो चुकी है तो इस पूरे मामले में स्कूल प्रिंसिपल दिप्ती राव को पुलिस ने हिरासत में लिया है बड़ी लापरवाही जो है वो सामने आई है यहीं इस पूरे स्कूल बस हाथसे के बाद परिवहन मंत्री ने बड़ा फैसल लिया है स्कूल बसों की फिटनेस जो है वो चेक कराने के ओर्डर दिये है परिवहन मंत्री अस्तीम गोयल ने इसके आदेश डे दिये है जिला शिक्षय अधिकारियों को भी एक सर्कूलर जारी करना होगा फिटनेस चेक करने के लिए ये सर्कूलर जारी किया जाएगा स्थानिय डी टी ओ को भी स्कूल के खिलाफ एफाई आर दर्ज करवाने के आदेश दे दिये गए हैं ये बड़ा एक्शन लिया है परिवहन मंतरी असीम गोयल ने जहां स्थानिय डी टी ओ को स्कूल के खिलाफ एफाई आर दर्ज कराने के आदेश दे दिये गए हैं तो स्कूल प्रिंसिपल को भिरासत में ले लिया है उसके बाद परिवहन मंतरी का एब बड़ा फैसला मेहंदरगड के कनीना में आज एक दुखदाई घटना हुई है सबसे पहले तो में पर्मपिताप्रामात्मा से की चर्णु विंति करूँगा दिवंगत आत्मा को शांती दे उन बचों की आत्मा को और परिजिनों को संभलने का एक संबल दें, ताकर दें, और मैंने एक मिर्वेश दिये एक कमेटी बनाई है, जांच कमेटी एक चन्दिगड के हमारे उच्य अदिकारी की अधिक्षता में, तो सारे पहली। की जांच करेंगी और हमने वहां लोकल डीटियों को भी अदेश दिये हैं कि वह स्कूल के खिलाफ एक आफाईया दर्ज करवाएंगे और जो हमारे M.V.A. इस तर के एक अदिकारी हैं उनको भी हम देखते हैं कि अगर वो जांच में दोशी पाएगे की कागज पूरे नहीं थे तो उनको भी सेस्पेंट करने की बात है और मैं एक जानकारी के लिए बता दूँ हमने ऑलड़ी तीसरे महिने के अंदर इस बस का साड़े पंदर के जो वीकल्स हैं उनकी फिटनेस की जाँच कराएं और सबी जो हमारे डीटियोज हैं एक सर्कूलर टाइप जारी करेंगे डीओस को और स्कूलों की सारे हर्याना के जितने भी स्कूल के वीकल्स हैं उनकी जाँच को इश्वर शोक संतप्त माता पिता और परिजनों को ये क्रूर अगहात सहने की शक्ती परदान करें नगायल वुए बच्चों के शिग्र स्वस्थ होने की काम ना करती है तो ये टूइट किया देश की राश्ट्रपती द्रौपदी मूर्मू ने जहां उन्होंने अपनी सम महिंद्रगड में जो हाथसा हुआ वो अत्यंत पिड़ा दायक है मेरी शोक समेदनाय उन सभी परिवारों के साथ है जिनोंने इस दुरघटना में अपने बच्चों को खो दिया है के साथ ही मैं सभी घायल बच्चों के शिग्र स्वस्थ होने की कामना करता हूँ राज्यस परिजनों के प्रती व्यक्त की है और साथ-साथ ये आश्वस्थन भी दिया की फिड़तों और उनके परिजनों की सहायता के लिए हर संभव जो है वो सहायता कर रही है राज्यसरकार देश के ग्रह मंत्री अमिर्च शाह ने भी महेंद्रगड बस स्कूल हाथ से पर ट्वीट कर दुख जताया है उन्होंने कहा कि स्कूल बस का दुरगटना गरस होना बेहत दुखद है मेरी समवेदनाए मृतक बच्चों के शोक संतप्त परिजनों के साथ है इश्वर उन्हें ये दुख सहने की शक्ती परदान करे थान्य प्रशासन के द्वारा घायल बच्चों को साहता पहुंचाई जा रही है उनके शिक्र स्वास्ते स्वास्त होने की मैं काम ना करता हू तो ग्रह मंत्री अमिर्च श्याह का ये च्वीट है जहां उन्हों लिखा कि मेरी समवेदनाए जो है वो परिवार के साथ है और स्थानय परशासन के द्वारा घायल बच्चों को जो भी सहता है वो पहुंचाई जा रही है और इसी के साथ-साथ उन्होंने त्वस्त होने क कि भी बच्चों की कामना की है मुख्यमंति नायव सिंग सैनी ने भी महेंद्रगण कनीना हाथसे पर अपनी समवेदनाए प्रकट की सीम ने कहा कि महेंद्रगण कनीना में ये जो हाथसा हुआ इससे मैं बेहत आहत हूँ मेरी समवेदनाए सभी शोख संतफ परिवारों के साथ है हाथसे की जांच कराकर दोशों के खिलाव सक्त कारवाई की जाएगी मुख्यमंति नायव सिंग सैनी ने कनीना स्कूल बस हाथसे की जानकारी लेते हुए डिप्टी कमिशनर से फोन पर बातचीत की मुख्यमंति ने डिप्टी कमिशनर को फोन के माध्यम से ये आदेश दिया कि घायलों के इलाज के लिए हर संभव प्रियास किये जाए स्कूल बस के दुर घटना गर्स्त होने से मैं बहुत आहत हूँ मेरी समयंदनाएं उन सभी सोकसमत परिवारों के साथ हैं जिन्होंने इस हादसे में अपने बच्चों को खोए है स्थानी अपरसासन घायलों के देखबाल के लिए पूरी तरह से मुस्ताइद है इस हादसे की जाच करवा करके जो भी दोसी विकती है उसके खलाफ सक्त कारवाई की जाएगी और क्योंकि Code of Conduct लगावा है हम ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि बच्चों को जो जिन्होंने अपनी जान गवाई है परिवारों को उचित मावजा और जो हॉस्पिटल में अडमिट है घायल है उनके इलाज के लिए भी सरकार कौन रूप से उनकी देखवाल के लिए त्यार है स्रीयम नायव सिंग सैनी ने भी ट्वीट कर इस पूरे हाथ से पर लिखा कि दुरगटना ग्रस्थ होने इसकी बाद से मैं काफी आहत हूँ साथी साथ कहा कि मेरी समवेदनाय उन शोक संतप्त परिवारों के साथ है जिन्होंने अपने मासूम बच्चे खोई है स्थाने पर शासन घायलों की साहता के लिए मुफ्तैद है सभी घायलों के शिग्र स्वस्थ होने की काम ना करता हूँ वही शिक्ष्या मंत्री सीमा त्रिखा भी घायलों का हाल जानने के लिए रेवाडी अस्पताल पहुंची क्या कुछ कहा उन्होंने आई आई आपको सुनाते हैं जी लापर भाई तो सबसे बड़ी है कि आज गर्स्टीड हॉलीडे है और स्कूल चल की हो रहा है फिर लापर भाई यह है कि सुबा बच्चों को जो बंदा लेने जा रहा है मैंने कहती है कि आज नवरात्रे भी हैं और उसके बाद जो बच्चे को सुबा बसे लेने चाहती हैं वह अपने पॉइंट से लगब पांच साड़े पांच निकलती हैं तो इस ड्राइवर ने जैसा बताया जा रहा है कि शराब पीवी थी तो इसने कितने बज़े पी और पीने के बाद ही पचास जिंदगियां एक बस में बैठी वी थी पचास घरों के बच्चे थे इनके बास वह ऐसे बंदे के हवाले हमने जिलियां कर दी साथ बच्चे यह जो जो हमारे विद्याले है हम तो उसे मा सरस्वती का मंदिर मांते हैं एकेडमिक शिक्षा के साथ साथ संसकार, मर्यादा, कानून, नियम पढ़ाने का काम किया जाता है रेड लाइट, औरेंज लाइट, ग्रीन लाइट, हम बच्चे को सेकंड क्लास में समझाते हैं, तो जो स्कूल चला रहे हैं, उनको भी तो ये समयने की जरूरत है, कारवाई क्या होगी? कारवाई कारवाई वही होगी, जो इस नॉम्स के अंडर आती है, मैं पूरे प्रदेश को ये बताना चाहती हो, कि आज स्कूल नहीं खुलना चाहिए था, इनको नोटिस जारी हो चुका है, और इसके इलावा, प्रावेट स्कूल हमारे जितने हैं, ये सेल्फ एफिडेविट अब इन से हम लेंगे, कि एक तो ये, ये खुदी सुनिशित करके हमें एफिडेविट दें, कि हम ऐसा काम, हम एकाउंटेबल होंगे, हम नहीं करेंगे, ताकि कनूनी कारवाई से कोई व्यक्ति बचेना, दूसरी बात कि जो इनकी ट्रांसपोर्टेशन के वहिकल्स हैं, उनका भी एफिडेविट ये ही देंगे कि हमारी गाडियां ट्रांसपोर्ट रूल्स और नॉर्म्स के एकॉर्डिंगली हैं, तीसरी चीज जो इनकी गाडियों को चला रहे हैं, वो शराब की अवस्था में पाए गए, तो जिम्मेवारी पूरी तरह इनकी होगी, और अभी भी आप देखेंगे कि जहां ये FIR उस ड्राइवर के खिलाफ दर जोगी, वहीं साथ में प्रिंसिपल और ओनर तीनों के खिलाफ जाएगी। अने ये भी कहा कि स्कूल के खिलाफ जो है, वो सक्त से सक्त कारवाई होगी। जिस जिसने कानून तोड़ा उन सब के खिलाफ कानूनी कारवाई होगी। स्कूल जो संचालक है, आज स्कूल की क्योंगी छुटी थी, उसके बावजू स्कूल खोला था, तो क्या उनके मानिता रद की जाएगी है, उनके खिलाफ कानूनी एक्शन लिया जाएगी। स्कूल कारवाई होगी। सिक्षा मंतरी खुद पहुंची है रेवाली के अस्पताल में और इसके बाद वो सायद गटनास्तल पर भी पहुंचेंगी। सिक्षा मंतरी का कहना है कि वह अब यहां से सीधे जो गटनास्तल पर भी जाएगी और जहां पर बच्चों का पोस्मार्टम किया जा रहा है। वहां पर भी जाएंगी और परिजनों से भी मुलाकात करेंगी। अबी तक उनका ये दावा है कि आने वाले समय में ना सिर्फ ड्राइवर के खलाब कारवाई होगी बलकि जो स्कूल संचालक है उसके खलाब भी कानूनी कारवाई की जाएगी। क्योंकि आज छुट्टी का दिन था और बावजू दिसके स्कूल को खोला गया था जिसके चलते एक बड़ा हाथसा हुआ और छे छात्रों की मौत हो गई। द्रमविशर्मा, न्यूज 18, रेवाडी। तो शिक्षा मंद्री के साथ साथ कैबिनेट मंद्री बनवारी लाल पुरोहित भी अस्पताल पहुंचे। उन्होंने घायर छात्रों का हाल चाल जाना साथ ही साथ चकित्सकों को उचित इलाज की भी आदेश जो है उन्होंने दिये हैं। दिल दैलाने वाली दटना है। और आज कुछ मासुम बच्चों की जान भी गई है। और आज इस मत्री का स्पिटली गंदर में बारा बच्चे एडमिट हैं। पांच आईश्यों में हैं अर शाथ जरुनलवाड मीं हैं। तो भी उनके जरुनलवाड के बच्चे उनके से आया हूं। और मैं जिन बच्चों की जान गई है, परिवार के प्रति समयदना परकट है। और जो बच्चे अभी दाकिल हैं। उनकी recovery के लिए इस वर से प्रात्ना करता हूं, जल्दी से ठीप हों, और जो भी आपके school की जो लापरवाई हुई है, चाए उस school प्रसासन की हो, चाए किसी करमचारी की हो, तो उसके खिलाब सरकार सक्थ सक्थ कारवाई करे भी, चाए उसका registration कैंसल करना हो, चाए उसकी application कैं दिखते जाए और होस्पेलिके प्रसासन सिर्म मैंने कहा है कि अगर किसी तरह की कोई गमधीरता दिखी